नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही अमेजिंग से दो बहुत ही हेल्दी से नाश्ते। तो दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत सारा स्वागत है। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है हमेशा की तरह कि अगर आपको मेरी कोशिश ज़रा भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर से कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने केवल एक कटोरी भर के लिया है पोहा, जिसे मैंने थोड़ी देर पहले भिगो दिया था, आधा घंटा पहले मुश्किल से। और उसके बाद उस पोहे को मैंने यहाँ पर डाला एक कटोरी पोहा, एक कटोरी सूजी और हमने लगभग डेढ़ कटोरी ली है चने की भीगी हुई दाल। दाल को आधे घंटे या एक घंटे पहले ज़रूर भिगो दीजिएगा और उसके साथ ही एक कप दही लेकर, यानी जितना हमने सूजी लिया है, जितना हमने पोहा लिया है, उसकी लगभग डेढ़ गुना चने की दाल भीगी हुई ली है और एक कप दही लेकर के उतना ही दही लेकर हमको पीस लेना है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे सारी सब्जियाँ। जो भी सब्जियाँ आपके पास हैं आप वो सब्जियाँ ले सकते हैं। मैंने तो यहाँ पर मेरे घर में शिमला मिर्च थी, गाजर थी, थोड़ा सा पालक पड़ा हुआ था वो ले लिया। आप इसमें गाजर ऐड कर सकते हो, आप इसमें पत्ता गोभी ऐड कर सकते हो, जो भी आप चाहें वो सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हो। थोड़े से भुने हुए मूंगफली के दाने, मूंगफली के दाने हम इसलिए डालेंगे दोस्तों कि जो हम जब खाएंगे ना तो इसमें क्रंच बहुत बढ़िया सा आता है। तो हमने इसको थोड़ी सी देर के लिए, आधे घंटे के लिए रेस्ट होने के लिए रख दीजिएगा। ध्यान रखिएगा कि हमें दही बराबर ही लेना है। अगर आपने दही ज़्यादा ले लिया तो हमारा जो बैटर है ना वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा, फिर उसको फूलने में दिक्कत जाएगी। इसके साथ ही अब हम करते हैं एक टेम्परिंग तैयार। जब तक हमारा हमने अपनी सूजी को भिगो कर रखा है, बैटर को थोड़ा सा रेस्ट दिया है, तब तक एक टेम्परिंग तैयार करते हैं। सरसों के तेल में हींग, प्याज कटा हुआ, कटी हुई हरी मिर्च, सॉरी करी पत्ता और राई के दानों को लेकर के हमने हल्का सा भून लिया। गैस को कर दिया है बंद। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर ली है काली मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए है, काली मिर्च थोड़े से तीखेपन के लिए है। अगर आप नॉर्मल लाल मिर्च खाते हैं ज़्यादा वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ी सी मैंने चिली फ्लेक्स डालकर यहाँ पर इसको अच्छे से भून लिया है। और अब हम क्या करेंगे ना कि जो हमारा बैटर है ना वही बैटर हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे ताकि सारे हमारे मसाले हैं ना उसमें लिपट जाएं और पैन में से सारा हमारा जो टेम्परिंग है वो निकल जाए। तो इस तरह से हमने इसमें थोड़ा सा ही बैटर डाला और अब उस बैटर को हम क्या करेंगे कि हम इसमें मिला देंगे। आ, जो हमारा हमने बैटर तैयार किया था ना उसमें अब इसको मिला देंगे। तो इससे क्या होगा कि जो सारा हमारा बैटर है ना उसमें हमारी पूरी टेम्परिंग अच्छे से मिक्स हो जाएगी। और अब आप देख सकते हो ना कितना बढ़िया सा इसका कलर हो गया है। अब इसको हम बढ़िया से अच्छे से चलाएंगे ताकि सारे मसाले हमारे इसमें आ जाएं। मैंने शायद आपको नमक नहीं बताया है, इसमें नमक भी ऐड कर दीजिएगा। और इसके बाद में अब हम क्या करेंगे कि हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा इनो, उसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा पानी। इससे क्या होगा कि हमारा जो इनो है वो बहुत अच्छे से एक्टिवेट हो जाएगा और जो हमारा बैटर है ना वो एकदम फ्लफी सा हो जाएगा, फूला फूला सा आपको दिखने लग जाएगा। अगर इस स्टेज पर आपको लगता है कि पानी थोड़ा कम है तो आप इसकी पानी थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा। वैसे जो मेज़रमेंट मैंने बताया है ना उससे बिल्कुल परफेक्ट बने। अब यदि आपके पास इडली के मिनी कॉइन इडली वाले मिनी इडली के मोल्ड्स हैं तो वो लीजिएगा, बड़े वाले मोल्ड्स हैं वो लीजिएगा। मेरे पास तो छोटे वाले थे तो मैंने लिए और नीचे मैंने हर एक में लगा दिया है एक एक काजू, उससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, आप देखिएगा। और इस तरह से मैंने एक मोल्ड को हटा दिया, दो को पूरा तैयार कर लिया है। और अब हम एक प्रेशर कुकर में डाला है मैंने पानी और उसमें हम डाल देंगे, सॉरी रख देंगे हमारे ये दो दो स्टैंड है ना, वो दो स्टैंड हमने इसमें रख दिए। ये देखिए, इसके ऊपर लगा दीजिए ढक्कन। लगभग हमें 15 से 20 मिनट में इसको पकाना है और 20 मिनट के बाद में आप देख सकते हो कितना बढ़िया सा कलर हो गया है और ये खाने में भी इतना अच्छा था कि मैं आपको क्या बताऊँ। ये देखिए, मैंने थोड़ा सा पलट के आपको दिखाया, कितनी प्यारी लग रही है ना, छोटी छोटी बटन जैसी। अब इनको हम करेंगे फ्राई। देखिए, आप इनको चटनी के साथ ऐसे भी खा सकते हो और अगर आप फ्राई करना चाहो तो फ्राई करके खा सकते हो। तो मैं तो यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ। थोड़ा सा घी लिया है, इसे फ्राई करो ना यदि तो आप घी में ही फ्राई करना, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा घी लीजिए, राई के दाने डालिए, करी पत्ता और हरी मिर्च डालकर हमने क्या किया कि जो हमारी कॉइन थे ना, ये कॉइन इडली, इनको हमने इसमें डाल दिया है और अच्छे से चला दीजिए। थोड़ा सा चाट मसाला डालिए, बहुत ज़्यादा कुछ मसाला मत डालिएगा, अदरवाइज़ इसका जो नेचुरल फ्लेवर है ना वो ख़त्म हो जाता है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी इडली हमने फ्राई भी कर ली है और इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दीजिए। धनिया पत्ती डालने के बाद में इसे मैंने तो हरी चटनी और लाल चटनी जो साउथ इंडियन वाली होती है ना टमाटर के, उसके साथ सर्व किया है। आपने किसके साथ सर्व किया मुझे बताइएगा और दोस्तों खाने में कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। अब बनाते हैं, सॉरी मैंने जो शुरू में बताया बनाया था ना, आधे बैटर को अलग कर दिया था इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो हमने आधे बैटर को अलग किया, जितना बचा हुआ बैटर है। देखिए अगर आपने क्वांटिटी कम रखी है तो एक ही बैटर, एक ही डिश बना पाएँगे, लेकिन मैंने चूँकि थोड़ा ज़्यादा रखा था दो नाश्ते बनाने के लिए तो मैंने उसमें अलग कर दिया था। तो हमने लिया है एक पैन, पैन में डाला थोड़ा सा तेल, राई के दाने, तिल्ली और करी पत्ता, और जो हमारा ये बैटर था ना बचा हुआ वो पूरा हमने इसमें डाल दिया है। बहुत ज़्यादा मोटा मत रखिएगा इसको, थोड़ा सा पतला ही रखिएगा। लगभग आप मान के चलिए कि तीन, अगर आप चीले बनाते हैं तो लगभग तीन चीले जितना बस। इसके ऊपर डाल दीजिए, चुकंदर है तो चुकंदर डाल दीजिए, अगर आपके पास गाजर है तो आप गाजर के फ्लेक्स डाल दीजिए, जो भी आपके पास है, और नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। अब हम क्या करेंगे ना, आँच को एकदम धीमा कर दीजिएगा, बिल्कुल स्लो।
लो फ्लेम पर एकदम से धीमा करके हमें लगभग इसको सात मिनट पकाना है ढककर। ढकने से क्या होगा कि दोनों तरफ़ से कुक हो जाएगा अच्छे से और फिर हम इसको आराम से पलट पाएँगे। अब आप इसको इस तरह से पलट दीजिए और फिर हमें इसको धीमी आंच पर पकाना रहेगा। आँच अभी बिल्कुल धीमी रखिए। अब हम क्या करेंगे ना कि जो आपने कलछी है ना आपकी, उससे आपको इसमें कट लगा देने से पिज्ज़ा में कट लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से। तो ये देखिए हमने इसमें कट लगा दिए हैं और अब इस कट में हम क्या करेंगे ना थोड़ा थोड़ा सा बटर डाल दीजिएगा। बटर डालने से ना जो इसकी धीरे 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 भुनाई होगी ना, इतना मज़ा आ जाएगा आपको खाने में कि आप इसको बार बार बनाओगे, इस बात की मेरी गारंटी है। और हाँ दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर पुराने हैं तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। तो इस समय गर्मियाँ चल रही हैं, गर्मियों में हमारा अक्सर ऐसे लगता है कि कुछ हल्का फुल्का सा खाने को हो, तो आप इस नाश्ते को शाम को भी बना सकते हो, आप इसे सुबह बना सकते हो। शाम को बना करके रख लीजिएगा और सुबह आप सर्व कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। लेकिन गर्मियों में इस तरह की हल्की फुल्की लाइट रेसिपी बहुत पसंद आएंगी आपको। तो दोस्तों मेरी ये थी आज की कोशिश, जल्दी ही मिलते हैं नए वीडियो में।